हलो मेरे प्यारे बच्चों आप सभी का वेलकम इस ब्यूटिफुल प्लैटफर्म पे जिसका नाम है कीप लर्नी बाय सोपनी तो देखिए आज हम पढ़ने जा रहे है प्रैक्टिस सेट फाइउ ठीक है लास्ट लेक्चर में हमने प्रैक्टिस सेट फॉर कंप्रिट के है प्रैक्टिस सेट फाइउ ठीक है तो उससे पहले होता हाँ सबको पता है राइट याणकल के बारे में नहीं बात है निसमें एक उस प्रकार होता है मालो हम इसे नाम दे देते हैं मानलो एवी सी क्या है राइट एंगल ट्रैंगल होता है 90 डिगरी यानि एंगल a b c कितना होगा 90 डिगरी होगा इसके opposite side ठीक है अपोसिट यानि एंगल के एक दम आमने सामने जो side होते हैं उसे कहते हम hypotenuse ठीक है क्या कहते है hypotenuse या फिक शॉटकट में है पूब भी कहा जाता है तो simply हम कंप्रिटी कहेंगे हैं इसे कहेंगे हम साइड वन बेस को वह से गएंगे साइड तु यह हमें डिफिनिशन भी आप उपर दीछे गीवन है तो ने इस प्रैक्टिस में क्या आप सिखना है राइड एंगल ट्रैंगल को हम मैथेमेटिकल टूल्स के यूज करें किस तरह बनाएंगे ठीक हो पढ़ इसके पास राइट एंगल वह इसे हम राइट एंगल कहते हैं इन शचेट रैंगल साइड आपोजीट कैसे इस था एंगल को हाइपोटिनियस कार जता है ठीक है बड़ाई इजी और सिंपल सा कॉंसेप्ट है ठीक है आईए प्रैक्टिस एट फाइव क्वेशन करके पता च तैए आए आएव घड़ क्वेशन करके यहां करीवार्या करें आए़ आए पहते हैं बाफित एंगल का यह एंगल को एंगल को कि यह होगा यह घर हमार रफ इसे नाम देढ़ेंगे यह में तो एन हमेर पास एट सेंटीमेटर एट सेंटीमेटर यह होगा 90 डिगरी एन हमारे पास कितने में एमेंन कितने कितना इस यह सिंपल तो दिखें अब हम कन्स्ट्रक्ट करेंगे विद्ध हेल आफ कि मैथिमैटिकल टूल्स सब्सक्राइब लेना है और प्रोंटेक्टर लेना है और रूल्लर रेलें तीक है कॉम्पास को साइड में रखती है पर्टक्टर को सेड में रखती है सबसे पहले रूलर लेना है इसे या पर रखके हम एट सेंटेमेटर लाइन कीचेंगे कि बढाना पड़ेगा कि यहहां है ऐट सेंटिमेटर की लाइन इठ व्यर्ट एड सेंटिमेटर में इसे नाम देखें ए ए-ए-डिया एड सेंटिमेटर लिख लो निसके बार यहापे हम एपर कि दी को रखेंगे प्रोटेक्टर को रखेंगे और फिर 90 डिग्री मेजर करेंगे तो नाइटी डिग्री का होता है या होता है ठीक है थोड़ा समया करना है लंबी लाइन ड्रॉक करने होगी होगी नाइट लाइन होगी यहां पर इसे एरो देना है यह होगा 90 डिग्री आप इसे 90 डिग्री लिए सकते हो पर उसके उससे बहुतर होगा कि आप सिब यहां पर ऐसे नाइट डिग्री बनाओ कि उसके बाद कि टेन सेंटिमेटर कि मेजर कर रहा है कि यह पर टेन सेंटिमेटर तो नहीं हो रहा है यह मैक्सिम्म सेवन ही होता है कि इसे बड़ा करने कुछ आप्षन नहीं है शाहिद कि आपको यह करना है ऐसे टेन सेंटिमेटर लेना है अब यहां पर नहीं है कोई बात नहीं कि इसे एन पर रखेंगे और फिर यहां पर क्या करना है कट करना है अब यहां पर करना ही सकता क्योंकि यहां पर सेंटिमेटर से ज्यादा नहीं होता है वह कट करने के बाद यहां से लाइन आपको जॉइंट करने होगी इस पॉइंट से लेके इस पॉइंट तब यह से नाम देंगे हम क्या नाम देंगे यह हो जाएगा 10 cm और जो रिमेंग होगा उसे फाइंड नी करना में पस यह पता करना तो यह हमने ड्रॉ कर दिया राइट एंगल ट्रैंगल इजी कॉंसेप्ट है ठीक है यह दिखे नेक्स्ट ट्रैंगल सबसेफिल कहा करना होता है राइट यंगल ट्रैंगल इन ओता है राइट एंगल देशसे नाम देदीचह सूआ है थी कितना है four centimeter okay so angle UTS कितना हो गया फिर 20 degree हो गया अब क्या करेंगे हम कि टूल्स लेंगे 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 और प्रोटेक्टर लेंगे तो सबसे पहले रूलर को या रखेंगे अब फॉर सेंटिमेटर की लाइन खिचेंगे और या फॉर सेंटिमेटर की साइड में लेके जाओ इसे नाम जी जो टी एस है फॉर सेंटिमेटर उसके बाद डी को रखना है टी पे तो एंगल UTS 90 डिग्री कि सब्सक्राइब करना है थोड़ा बड़ा एंगल लेंगे यहां पर है कि हो गया 90 डिग्री और उसके बाद कंपास को मेजर करेंगे 5 सेंटिमेटर है इस कितनी है हमारी 5 सेंटिमेटर है इस पर रखना है टीप टीक है एस पर रख दिया उसके बाद यहां पर क्या करना है सब कट करना है यह जब कट इसको नाम देना है यू और एक लाइन जॉइन करनी है यू से लेके इस तक है ठीक है तो यह हो जागा 5 सेंटिमेटर है कितना इजी था सिंपल था आया समझ अब नेक्स देखते हैं सिमिलरली अब यहां पर गिवन है ABC नाम का ट्रेंगल है जो 90 डिगर सबसे पहले बना लेंगे इस आए भी सी दीसी यह 5.5 सेंटिमेटर एबैसे एंगल 90 डिगरी एसी आए 7.5 कंस्ट्रक्ट कर्द कर दूए जल से जल तो कमपास लेना है रूलर लेना है प्रोटेक्टर लेना है कि सबसेवड़ी किसका क्या मोता है रूलर का कितना लेना है 5.5 तो ले लो कि यह आग्या 5.5 नाम देदो क्या है बी एंड सी कि 5.5 सेंटिमेटर अब प्रोटेक्टर को लेना है यह यहाँ पर रखो को 90 डिग्री फार्म करो कुछ इस प्रकार तुदि लंबी लाइन लेनी पड़ेंगी अगया 90 यह गया 90 यह पेक एरो करना है उसके बाद रूलर पर कि इसे मेजर करो कमपास को कितना 7.5 कि मान लो 7.5 तक ही जाता है तो मैं मानना है कि 7.5 इसका टिप यहाँ पर रखो सी पर कि यह कंप्लीट कि 7.5 लेना है आपको और यहां से कट करना है कुछ इस प्रकार ठीक है और जहांसे कट होगा ना वहां से एक लाइन को ड्राव करना है सी तक कर दिया यह हो गया एक 7.5 कि इतना इसी था बड़ा है इसी कॉंसेक्ट अब ट्रेंगल पी क्यू आर देखते हैं और पी क्यू गिवन है पूर पॉर पॉइंट फाइंट है और ठीक है सो इसे हम कैसे बनाएंगी सब्सक्राइब क्या करते इसे थोड़ा कि घुमा देते गal माना रफ अबी बना इसे रख दो को प्राब्लee होगा कि फ्राविम अभी इन फे ना हैं कि टीक्यक्सक्राइब ना अभी बिए धिकन्त यूर्ण स्टरें अनम-छिस अक्गने होते अंग गाइंग इकंस्ति की और यह जो परका कमपास रूलर एंड पोटेक्टर सबसे पहले रूलर ऐसे हम ड्रॉप करेंगे 4.5 ठीक है यह वाब पीक्यू पीक्यू कितना है 4.5 सेंटेमेटर यहाप पर क्यू पर रखना है यहाँ से 90 मेजर करना है यह रहाँ 90 तब उपर ले जाई से चुकि यह होगा 90 डिग्री यह आयरो देंगे फिर पी आर मेजर करना है 11.7 अब देखो यहाँ पर ज्यादा से ज्यादा है 7 तक ही जाता है तो आपको 11.7 तक मेजर करना है ठीक है यह पर पीपी रखेंगे ठीक है रख दिया पीपे और इसे ऐसा कुछ कट करेंगे यह आगया हमारा आर और इसे आर से यार से लाइन ज्याइन करें ठीक है 11.7 सेंटिमेटर ठीक है कितना एजी था बढ़ा एजी था अब नेक्स क्वेशिन के एशुड़न टूप एक्जामपल देरो उने एण प्रैक्टिस कंस्ट्रक्ट और ट्रैंगल तो आप खुद से कुछ प्रॉब्लम लेना है यहां कोई भी आप ले सकते हो एकुड आंगल ट्रैंगल बना राइट अंगल बना खुद से सॉल कर सकते हो यहां पे यह एक्जसाइस खतम होता है ठीक है ट्रैक्टिस सेट 1.5 नेक्स्ट लेक्चर में हम पढ़ेंगे इससे आगे पढ़ेंगे ठीक है झाल कर सकते हो